नमस्कार दोस्तों, इस पाठ में हम देखेंगे कि किस प्रकार से मराठों ने अपने भारत देश की रक्षा की। बाजीराव के पश्चात शाहू महाराज ने उनके बेटे बालाजी बाजीराव अर्थात नाना साहब को पेशवाई के वस्त्र दिए। नादिर शाह के आक्रमण के बाद दिल्ली में अस्थिरता उत्पन्न हो गई। इस स्थिति में नाना साहब ने उत्तर में मराठों की सत्ता को दृढ़ करने के प्रयास किए। इस कालावधि में अहमद शाह अब्दाली ने Panipat में मराठों के सम्मुख चुनौती खड़ी की थी। तो आइए जान लेते हैं कि किस प्रकार से मराठों ने देश की रक्षा की। अहमद शाह अब्दाली जो कि एक विदेशी था, उसका मुकाबला किया और भारत की जनता की रक्षा की। इस दौरान उत्तर की स्थिति अर्थात उत्तर भारत की स्थिति कुछ अलग थी। अयोध्या प्रांत की पश्चिमोत्तर दिशा से सटे हिमालय के तलहटी वाले प्रदेश को 18वीं शताब्दी में रुहेलखंड के नाम से जाना जाता था। अफगानिस्तान से आए हुए पठान इस क्षेत्र में स्थायी रूप में बस गए थे। इन पठानों को रुहेले कहा जाता था। गंगा यमुना नदियों के दोआब प्रदेश में इन रुहेलों ने उत्पात मचा रखा था। उनका दमन करने के लिए अयोध्या के नवाब ने मराठों को आमंत्रित किया। मराठों ने रुहेलों का दमन किया। इसी दौरान अफगानिस्तान का शासक अहमद शाह अब्दाली को भारत की संपत्ति के प्रति आकर्षण था। ईस्वी सन सत्रह सौ इक्यावन में उसने पंजाब पर आक्रमण किया। उस समय मुगल प्रदेश में अराजकता की स्थिति उत्पन्न हुई थी। फलतः मुगलों को अब्दाली के आक्रमण का भय था। इस स्थिति में मुगलों ने अपनी रक्षा के लिए मराठों से सहायता लेना आवश्यक माना। मुगल शासक को मराठों की सामर्थ्य और ईमानदारी का विश्वास हो गया था। दिल्ली की रक्षा करने के लिए मराठों से बढ़कर किसी भी दूसरी सत्ता में यह सामर्थ्य नहीं थी। अतः मुगल शासक ने ईस्वी सन सत्रह सौ बावन के अप्रैल महीने में मराठों के साथ समझौता किया। इस समझौते के अनुसार मराठों ने रुहेले, जाट, राजपूत, अफगान आदि शत्रुओं से मुगल सत्ता की रक्षा करना स्वीकार किया। उसके बदले में मराठों को नकद राशि मिलने वाली थी। इसके अतिरिक्त उन्हें पंजाब, मुल्तान, राजपुताना, सिंध और रुहेलखंड से चौथ वसूल करने के अधिकार प्राप्त हुए। साथ ही अजमेर और आगरा प्रांतों की सूबेदारी भी दी गई। इस समझौते के अनुसार छत्रपति की ओर से पेशवा ने शिंदे होलकर की सेनाओं को दिल्ली की रक्षा करने हेतु रवाना किया। मराठे दिल्ली की ओर निकल चुके हैं। यह समाचार प्राप्त होते ही अब्दाली अपने देश को लौट गया। मराठे पड़ाव दर पड़ाव पार करते हुए दिल्ली पहुंचे। मराठों के कारण ही अब्दाली का संकट टला। यह मानकर मुगल शासक ने उन्हें मुगल सूबों की चौथ वसूलने का अधिकार दे दिया।
इन सूबों में काबुल, कंधार और पेशावर का भी समावेश था। ये सूबे पहले मुगल साम्राज्य के हिस्से थे, लेकिन अब वे हिस्से अब्दाली के अफगानिस्तान में थे। समझौते के अनुसार ये सूबे अब्दाली से जीतकर पुनः मुगल साम्राज्य से जोड़ना मराठों का कर्तव्य था। इसके उल्टे कम से कम पंजाब तक का प्रदेश अफगान के अधिकार में लाए, यह अब्दाली की इच्छा थी। फलतः आज न सही कल मराठे और अब्दाली के बीच युद्ध होना अटल था। Nanasaheb Peshwe के भाई रघुनाथराव, जयाप्पा शिंदे और malharrao holkar उत्तर भारत में अब्दाली से युद्ध करने के अभियान पर निकले। उत्तर भारत के स्थानीय सत्ताधारियों के दृष्टिकोण से दक्षिण के मराठे उनके प्रतिस्पर्धी थे। मराठों के व्यापक दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर मराठों की सहायता करने के बजाय वे तटस्थ रह गए। दिल्ली दरबार में मराठों का वर्चस्व और हस्तक्षेप उन्हें स्वीकार नहीं था। लेकिन Surajmal jaat और रानी किशोरी ने Panipat युद्ध में घायल हुए सैनिकों की सहायता की। साथ ही उत्तर के कुछ कट्टरपंथी मराठों को परधर्मीय के रूप में देखते थे। उन्होंने भी मराठों के इस व्यापक दृष्टिकोण को समझने का प्रयास नहीं किया। इसके विपरीत मराठों का वर्चस्व कम हो, इसलिए अब्दाली से हिंदुस्तान पर आक्रमण करने का आग्रह किया। वे ऐसी अपेक्षा करते थे कि अब्दाली मराठों को पराजित कर दक्षिण में नर्मदा पार खदेड़ देगा। Najib khan रुहेलों का सरदार था। उत्तर भारत में मराठों का प्रभाव उसे असह्य था। Najib khan के कहने पर अब्दाली ने भारत पर दोबारा आक्रमण किया। भारत पर उसका यह पांचवा आक्रमण था। उसने दिल्ली जीत ली और बड़ी लूटपाट कर वह अफगानिस्तान को लौट गया। रघुनाथ राव और मल्हार राव पुनः उत्तर में गए। उन्होंने दिल्ली को अपने अधिकार में कर लिया और अब्दाली के सरदारों को खदेड़ कर पंजाब को जीता। अब्दाली के सैनिकों का पीछा करते हुए मराठे ईस्वी सन सत्रह सौ अट्ठावन में Attock तक पहुंच गए। Attock में मराठों का झंडा फहरा उठा। Attock यह स्थान वर्तमान में पाकिस्तान में है। मराठों ने यह अभियान Attock के आगे पेशावर तक चलाया, परंतु मराठे अपने अधिकार वाले प्रदेशों का उत्तम प्रबंध करने में सफल नहीं रहे। पंजाब पर अपनी पकड़ मजबूत करने और Najib khan का दमन करने के लिए पेशवा ने दत्ताजी शिंदे और जनकोजी शिंदे को उत्तर में भेजा। दत्ताजी उत्तर में गए। Najib khan ने उसे बातचीत में उलझाए रखा और दूसरी ओर अब्दाली से सहायता करने की प्रार्थना की।
यह संदेश मिलते ही अब्दाली ने फिर से भारत पर आक्रमण किया। यमुना तट के बुराड़ी घाट पर दत्ताजी और अब्दाली आमने सामने आ गए। उनके बीच घमासान युद्ध हुआ। दत्ताजी ने असाधारण शौर्य की पराकाष्ठा की, परंतु इस युद्ध में दत्ताजी को वीरगति प्राप्त हुई। उनके बारे में एक बात यहां पर कही जाती है। दत्ताजी ने बड़े धैर्य और वीरता के साथ युद्ध किया, लेकिन अंत में वह युद्ध भूमि पर घायल होकर गिर पड़ा। रुहेला Najib khan का सलाहकार कुतुब शाह हाथी से उतरकर घायल दत्ताजी के पास आया और दत्ताजी से पूछा, क्यों पटेल जी, तुम हमारे साथ और भी लड़ोगे? लहूलुहान दत्ताजी धरती पर पड़े हुए थे, लेकिन कुतुब शाह के इन शब्दों को सुनकर उन्होंने बड़े स्वाभिमान से परिपूर्ण उत्तर दिया, हाँ, बचेंगे तो और भी लड़ेंगे। नाना साहब ने अब्दाली का दमन करने के लिए अपने चचेरे भाई Sadashivraobhau और अपने बड़े बेटे विश्वास राव को उत्तर में भेजा। Sadashivraobhau चिमाजी अप्पा के बेटे थे। उनके साथ विशाल सेना और शक्तिशाली तोपखाना था। Ibrahimkhan gardi तोपखाने के प्रमुख थे। इसी तोपखाने के बल पर उन्होंने ईस्वी सन 1760 में लातूर जिले के, अभी जो लातूर है, यहाँ के Udgir ki ladai में निजाम को पराजित किया हुआ था। उत्तर के इस अभियान में Sadashivraobhau ने दिल्ली जीत ली। इसके बाद Panipat में मराठों की सेना और अब्दाली की सेना आमने सामने आ गई। ईस्वी सन 14 जनवरी 1761 मराठों ने अब्दाली पर आक्रमण कर युद्ध को प्रारंभ किया। यह Panipat का तीसरा युद्ध था। इस युद्ध में गोली लगने से विश्वासराव मारे गए। यह समाचार Sadashivraobhau को प्राप्त होते ही वे क्रोध में पागल होकर शत्रु पर टूट पड़े। इस घमासान युद्ध में वे दिखाई नहीं दे रहे थे। यह देखकर कि हमारा नेता दिखाई नहीं दे रहा है, मराठों का मनोबल गिर गया। उसी समय अब्दाली के आरक्षक और ताजा दम के सैनिकों ने मराठों पर आक्रमण किया। मराठों की पराजय हुई। इस युद्ध में महाराष्ट्र की एक संपूर्ण युवा पीढ़ी समाप्त हो गई। कई वीर पराक्रमी सरदारों ने वीरगति पाई। Panipat के युद्ध में लगभग डेढ़ लाख लोग मारे गए। एक पत्र में किया गया सांकेतिक वर्णन इस प्रकार है। दोन मोते गळाली, सत्तावीस मोहरा हरवल्या आणि रुपये खुर्दा किती गेल्या याची गणतीच नाही। मराठों का मत था कि विदेशी अब्दाली को यहां शासन करने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। इस व्यापक उद्देश्य को ध्यान में रखकर मराठों ने अब्दाली से युद्ध किया।
हम सभी भारतीय हैं और अब्दाली विदेशी शत्रु है। इस प्रकार का पत्र लिखकर Sadashivraobhau ने उत्तर के सभी सत्ताधीशों को मराठों की व्यापक और सर्वसमावेशक भूमिका से अवगत कराया था, परंतु इस भूमिका को अनुकूल समर्थन उत्तर के सत्ताधीशों ने नहीं दिया और वे तटस्थ रहे। फलस्वरूप भारत की रक्षा का दायित्व अकेले मराठों पर आ गया। अतः यह कहा जा सकता है कि भारत एक देश है और उसका शासक किसी भी धर्म का हो, फिर भी सभी ने उसे समर्थन देना चाहिए। यह बोध इतिहास में सबसे पहले मराठों ने जगाया। नाना साहब पेशवा की मृत्यु के पश्चात उनके बेटे माधवराव पेशवा पद पर बैठ गए। माधवराव ने अपने शासनकाल में निजाम और हैदर अली का बंदोबस्त किया। उन्होंने उत्तर में मराठों का प्रभुत्व पुनः स्थापित किया। Panipat के युद्ध में मराठों की पराजय हुई थी। यह देखकर निजाम ने मराठों के विरोध में फिर से गतिविधियां प्रारंभ की। उसने मराठों के प्रदेश पर आक्रमण किए, परंतु माधवराव ने निजाम को पैठन के समीप राक्षस भुवन नामक स्थान पर पराजित किया। हैदर अली मैसूर का सुल्तान था। Panipat के युद्ध में हुई मराठों की हार देखकर उसने कर्नाटक में मराठों के प्रदेश पर हमले किए, परंतु मराठों ने उसे श्रीरंगपट्टनम के निकट मोती तालाब स्थान पर युद्ध में हराया। तब हैदर अली ने मराठों को तुंगभद्रा नदी के उत्तर की ओर का प्रदेश देना स्वीकार किया। ईसवी सन सत्रह सौ बहत्तर में माधवराव पेशवा की मृत्यु हुई। मराठों के इतिहास में माधवराव का उल्लेख निष्ठावान, परिश्रमी, संकल्पशील और लोकहित जागरूक शासक के रूप में किया जाता है। इस पराक्रमी पेशवा की मृत्यु से मराठा साम्राज्य की बड़ी हानि हुई। पेशवा माधवराव ने किसानों के हितों की ओर विशेष ध्यान दिया था। कुएं खुदवाकर पुणे की जलापूर्ति में वृद्धि की। उनके कार्यकाल में नाना फडणवीस जैसे प्रशासक तथा राम शास्त्री प्रभु ने जैसे महान न्यायाधीश हुए। न्याय व्यवस्था में सुधार किए जिससे प्रजा को न्याय मिले। तोपे और गोला बारूद बनाने के कारखाने खोले गए। सिक्के ढालने के लिए टकसाल का प्रबंध किया गया। पेशवा माधवराव के पश्चात नारायण राव और सवाई माधवराव गद्दी पर बैठे, परंतु ये दोनों पेशवा अल्पायु रहे। इसके अलावा उनके शासनकाल में पेशवाई को गृह कलह ने ग्रस लिया। एक समय Attock के पार झंडा फहराने वाले रघुनाथ राव सत्ता की लालसा में अंग्रेजों की शरण में चले गए।
परिणामतः मराठे और अंग्रेजों के बीच युद्ध हुआ। इतना होते हुए भी मराठों ने फिर से दिल्ली पर कब्जा हासिल किया और मराठों की सत्ता वहां फिर से प्रस्थापित हुई। Panipat युद्ध में हुई हार के कारण मराठों की उत्तर भारत में स्थापित प्रतिष्ठा पर जबरदस्त आघात हुआ था। उत्तर में अपनी सत्ता को पुनः स्थापित करने के लिए माधवराव ने महादजी शिंदे, तुकोजी होलकर, रामचंद्र कानड़े और विसाजी पंत बिनीवाले जैसे सरदारों को उत्तर में भेजा था। मराठों ने जाट, रुहेले और राजपूतों को पराजित किया। मुगल शासक शाह आलम को अपने संरक्षण में दिल्ली की गद्दी पर बैठाया। इस प्रकार उत्तर में फिर से मराठों की सत्ता स्थापित हुई। Panipat के युद्ध में मराठों को प्रचंड हानि उठानी पड़ी थी। अब्दाली की सेना को भी क्षति पहुंची थी। Panipat के युद्ध में विजय प्राप्त होने के बावजूद अब्दाली को बहुत बड़ा आर्थिक लाभ नहीं हुआ था। अतः उसने अथवा उसके उत्तराधिकारियों ने भारत पर फिर से आक्रमण करने का साहस नहीं किया। इसके उल्टे उनके ध्यान में आ गया था कि उत्तर में निर्माण होने वाली अराजकता पर अंकुश रखने की सामर्थ्य मराठों में ही है। अतः उन्होंने इच्छा व्यक्त की कि मुगल पातशाही का संरक्षण मराठे ही करें। मराठों के साथ मित्रता स्थापित करने के लिए उन्होंने अपने दूत को भी पुणे भेजा था। Panipat में हुई इतनी बड़ी पराजय को पचाकर उत्तर की राजनीति में फिर से स्वयं को स्थापित करने में मराठे सफल रहे। यह उल्लेखनीय तथ्य है और इसमें महादजी शिंदे, malharrao होलकर, अहिल्याबाई होलकर जैसे सरदारों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। यहाँ पर हम पेशवा घराने की वंशावली को देख सकते हैं कि बालाजी विश्वनाथ, जिन्हें छत्रपति शाहू महाराज ने नियुक्त किया था, उनके दो बेटे थे, बाजीराव प्रथम और चिमाजी अप्पा। बाजीराव जी को भी छत्रपति शाहू महाराज ने नियुक्त किया था। बाजीराव बड़े पराक्रमी थे। उनके चार बेटे थे, बालाजी उर्फ नाना साहेब, रामचंद्र, रघुनाथ राव और जनार्दन। रघुनाथ राव के बेटे थे बाजीराव द्वितीय और उनके बेटे थे नाना साहब, जो कि दत्तक लिए गए थे और अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में उन्होंने अपनी वीरता का परिचय दिया था। बालाजी उर्फ नाना साहब के चार बेटे थे। विश्वास राव जो कि पानीपत की लड़ाई में मारे जा चुके थे, माधवराव जो बाद में पेशवा बने, फिर यशवंतराव, फिर माधवराव की मृत्यु के बाद नारायण राव पेशवा बने और फिर नारायण राव के बाद उनके बेटे सवाई माधवराव पेशवा बने। इस प्रकार से मराठों ने लगभग दो शताब्दियों तक भारत के मध्यकालीन इतिहास में अपने पराक्रम और शौर्य का इतिहास स्वर्णाक्षरों में लिखा हुआ। धन्यवाद।